कर्क राशि वालों, इतने भावुक क्यों हैं आप? दूसरों को कंधा देने के चक्कर में क्यों कर लेते हैं अपना ही नुकसान? अब भी वक्त है, संभल जाए। जरूरत के वक्त कोई दोस्त नहीं आएगा आपके काम। दोस्तों, चंद्र प्रधान राशि कर्क राशि बारह राशियों में बहुत ही विशेष मानी जाती है। कहते हैं कि चंद्रदेव की इस राशि पर बड़ी कृपा होती है, इसलिए ये राशि जन्म से ही बड़ी टैलेंटेड होती है। लेकिन इनकी खुद की कुछ नासमझियां इन्हें बड़ा नुकसान पहुंचा देती हैं। तो कौन सी है वो बातें जो कर्क राशि वालों को बनाती है सबसे खास, जानते हैं हमारे आज के इस खास वीडियो में। तो नमस्कार, मेरा नाम है ज्योति, स्वागत है आप सभी का हमारे इस विशेष कार्यक्रम में। दोस्तों, क्रिएटिव फील्ड की बात हो और कर्क राशि की बात ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। चंद्रदेव की इस राशि पर इतनी कृपा होती है कि ये जन्म से ही बहुत ही संवेदनशील होते हैं, दूसरों के दुख को अपना समझते हैं और यही गलती इन्हें आगे चलकर भारी पड़ जाती है। इस राशि का चिन्ह केकड़ा होता है और इसीलिए दूसरों की मदद और टकराव से बचने के लिए ये काफी सजग रहते हैं। ये लोग बेहद ही मिलनसार होते हैं। इन्हें नए नए लोगों से बातें करना बेहद पसंद होता है। चंद्रमा के प्रभाव के कारण ये मानसिक रूप से काफी चंचल होते हैं। ये जहां रहते हैं वहां हमेशा परिवार जैसा माहौल बनाकर रखते हैं। हालांकि जन्म से ये लोग ज्यादा महत्वाकांक्षी नहीं होते, लेकिन जीवन में शांत भी नहीं बैठे रहते। स्वतंत्रता पसंद इस राशि का स्वभाव काफी जिद्दी हो जाता है और इसी के चलते परिवार में इन्हें कभी-कभी टकराव देखने को मिलता है। इस राशि को अपनी परंपराओं से, अपनी जड़ों से बहुत ही लगाव होता है। ये कभी-कभी काफी मूडी हो जाते हैं और ये राशि उम्र के किसी भी पड़ाव में हो, अपने बच्चों जैसी मासूमियत कभी नहीं खोते। वाकपटुता गजब की होती है और इनका सामाजिक दायरा भी काफी बड़ा होता है। लोग इनके मासूमियत से अपने आप खींचे चले आते हैं। मित्र बनाने की खूबी इनके अंदर बहुत ही अच्छी होती है, लेकिन कभी-कभी अपने उदार स्वभाव के कारण ये अपनी ही मुसीबतों में फंस जाते हैं और इनके अंदर असुरक्षा की भावना भी काफी मिलती है। हालांकि इनको जल्दी गुस्सा नहीं आता, लेकिन जब आता है वो छोटी-छोटी बातों पर भी नाराज हो जाते हैं। व्यर्थ की बातें हो या फिर काम की, दोनों में ये लोग काफी माहिर होते हैं और सामाजिक कार्यों की जिम्मेदारियों में हमेशा आगे रहते हैं। और लव लाइफ की अगर बात करें तो ये अपने जीवन साथी के प्रति काफी वफादार रहते हैं और उनके प्रति काफी समर्पित भी होते हैं। बच्चे और परिवार इनके लिए विशेष महत्व रखता है। ये जल्दी किसी साथी की प्रशंसा नहीं करते, लेकिन जब करने पर आते हैं तो पूरा पाठ लिख देते हैं। इस राशि के जातक अच्छे माता-पिता साबित होते हैं और घर की सुख सुविधा में कभी कोई कसर नहीं छोड़ते। इनसे कोई भी अपने मन की बात आसानी से साझा कर लेते हैं, लेकिन ये अपने मन की बात साझा करने से बहुत हिचकते हैं। प्रोफेशनल जिंदगी के बारे में अगर बात करें तो ये काफी जिम्मेदार होते हैं ऐसा कह सकते हैं कि इनके अधिकारी इनको काम देकर अच्छे से बेफिक्र हो सकते हैं। हालांकि ये बहुत ही आलसी भी होते हैं, पैसा कमाना आसानी से सीख लेते हैं और खर्च भी आसानी से करना जानते हैं, लेकिन कभी-कभी ये जीवन में दिशाहीन हो जाती हैं। इसलिए आपको jyotish सलाह रहती है कि आप अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें। अति किसी भी चीज की अच्छी नहीं होती और आपकी उन्नति में यही बड़ी रुकावट है। आप दूसरों को कंधा देते हैं, लेकिन आपकी जरूरत के समय आप अकेले खड़े रहते हैं। आप अपने में बदलाव लाएं, हर फैसले दिल से ना लें, दिमाग का इस्तेमाल करें। आपके भविष्य के लिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, ऐसी होती है कर्क राशि। क्या आपकी भी है कर्क राशि? कमेंट करके हमें अवश्य बताएं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। धन्यवाद।